Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे एट्थ स्टैंडर्ड का इंग्लिश और लेसन है रिवॉल्यूशनरी स्टेप्स इन surgery, कि किस तरीके से surgery में रिवॉल्यूशनरी चेंजेस देखे गए हैं। जैसे कि अगर हम स्टार्टिंग में देखेंगे, जब डॉक्टर्स ने फर्स्ट टाइम surgery करना शुरू किया होगा तो उस समय से आज तक अगर हम देखेंगे तो surgery में कई सारे डेवलपमेंट आ चुके हैं, नए नए टेक्निक, साइंस, इंस्ट्रूमेंट, टूल्स जो है फाइंड आउट किए गए हैं। तो इस लेसन में आपको वही दिया है कि किस तरीके से रिवोल्यूशनरी स्टेप्स जो है ये हमें आज तक दिखाई दिए हैं। रिवोल्यूशनरी का मीनिंग होता है causing a total dramatic change, कि स्टार्टिंग से अगर हम अब तक देखेंगे तो कई सारे चेंजेस यहाँ पर आ चुके हैं। तो चलिए लेसन को स्टार्ट करते हैं। Surgery dates back to as early as 600 BC. Sushruta Samhita is one of the oldest work in the world dealing with surgery. आपने अगर सिक्स स्टैंडर्ड में इंग्लिश में ही देखा होगा तो सुश्रुता नाम आपने सुना होगा कि ये आ, हमारे देश के पहले कह सकते हैं या फिर वर्ल्ड के पहले सर्जन थे जिन्होंने क्या किया था, surgery की शुरुआत की थी। It indicates that Sushruta was probably the first surgeon to perform surgical operations, that means plastic surgery जिसे हम कहते हैं। तो सुश्रुता ये पहले इंसान थे या फिर पहले सर्जन थे जिन्होंने सर्जिकल ऑपरेशन या फिर प्लास्टिक surgery जिसे हम कहते हैं वो उन्होंने की थी। Later, some ancient surgeons performed tooth extraction and bloodletting. Means उसके बाद कई सारे सर्जन हुए जिन्होंने टूथ एक्सट्रैक्ट करना मीन्स टूथ निकालना या फिर ब्लड लेटिंग ऐसे उन्होंने किया है, surgery वगैरह किया था। Major surgery could not develop for centuries because of lack of knowledge and technology. Major जो surgery, छोटी मोटी surgery तो की जाती थी, लेकिन मेजर सबसे बड़ी या फिर ऐसे ऑर्गन्स जहाँ पर surgery करना मुश्किल था, ऐसे सर्जरीज उन दिनों में नहीं होती थी क्योंकि उतना नॉलेज उनके पास नहीं था या फिर टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं हुई थी। The doctors had to cut open the part of the body that was not healthy, remove it or set right that part. ये बिल्कुल भी आसान नहीं होता है, कभी भी कोई भी ऑपरेशन जब होता है तो वहाँ पे कट लगाना, जो पेशेंट है उसके स्किन के ऊपर कट लगाना और ज़्यादा मात्रा में अगर कट लगाते हैं तो ये हेल्दी भी नहीं है और किसी ऑर्गन को बदलना ये अभी तो पॉसिबल है, लेकिन उस समय जब surgery करना शुरुआत ही हुआ था उस समय तो पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं था। This would involve lot of pain to the patient. और जो सर्जन ऐसे थे जो surgery करते थे तो वहाँ पर पेशेंट को बहुत ज़्यादा पेन होता था क्योंकि स्किन के ऊपर कट लगाना, सोचिए आप कितना दर्द होगा। General anesthetics like uh, either uh, or ether or chloroform developed only from mid 19th century, making painless surgical operations possible and successful. अगर आपने कभी देखा होगा तो देखिए या फिर सुना होगा तो surgery जब होती है तो एनेस्थेटिक्स या फिर जो भी ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो दिए जाते हैं, जैसे कि अगर दांत निकालना हो तो पेन किलर वगैरह दी जाती है जिससे हमें पेन ना हो या फिर कम हो। तो उसी तरीके से surgery करते समय भी ऐसे जो सब्सटेंस होते हैं, गैसेस होते हैं, उनको यूज़ किया जाता है जिससे जो पेशेंट है उसे पेन कम हो या फिर पेन ही उन्हें फेल फील ना हो इसके कारण। Modern techniques are use nowadays for anaesthesia. General anaesthesia means benumbs the whole body. Benumbs का मीनिंग होता है कि makes numb so that one does not feel any pain. जहाँ पे surgery होती है वहाँ पे कुछ इंजेक्शंस दिए जाते हैं, उसको यूज़ किया जाता है जिसके कारण वहाँ का आपका पार्ट या फिर आपकी पूरी जो बॉडी है बिनम्स मीन्स सुन्न हो जाती है, आपको वहाँ पे कुछ भी फील नहीं होता है। And it is use for surgery of any region of the body. आपके बॉडी की किसी भी पार्ट में surgery करनी होती है तो उसे यूज़ किया जाएगा, या फिर पूरे बॉडी को आपको क्या किया जाएगा उसे यूज़ किया जाएगा, या फिर सिर्फ पर्टिकुलर जो पार्ट होगा जहाँ पे surgery करनी है उस एरिया में ही उसे यूज़ किया जाता है। For local anaesthesia local anesthetics are injected into the surgical spot or an area near nerves. Particular जगह पे अगर surgery करनी है तो उस स्पॉट पे या फिर उसके नियर या फिर नर्व्स के नियर भी उसे इंजेक्ट किया जाता है। Over the years now revolutionary steps have been taken in different types of complicated surgery and these have made such operation successful. जैसे जैसे दिन बदलते जाते हैं, जैसे डेवलपमेंट होता जाता है, रिवोल्यूशन रिवोल्यूशंस हो जाते हैं इसमें हर एक अगर फील्ड में कहेंगे तो surgery में भी हुए हैं, जिसके कारण पहले नॉर्मल surgery भी काफ़ी मुश्किल से होती थी, लेकिन आजकल कॉम्प्लिकेटेड surgery भी जो है आसानी से हो जाती है और सक्सेसफुल भी होते हैं। Let us start with cardiac surgery. Today if you need to have a heart surgery you can choose from many fine doctors. अगर हम कार्डियक surgery की बात करेंगे, हार्ट की surgery जो की जाती है उसकी अगर बात करेंगे तो आज हमें कई सारे डॉक्टर्स मिल जाएंगे। एक ही सिटी में अगर आप देखोगे तो कई सारे डॉक्टर्स आपको मिल जाएंगे कि जो स्पेशलिस्ट होते हैं हार्ट के, जिनके पास जाके आप क्या कर सकते हैं और surgery कर सकते हैं। However, before 1893 this type of surgery was unknown. लेकिन 1893 में जब लोगों को इस ऐसे जो surgery होती थी हार्ट की surgery, इनके बारे में बिल्कुल भी नहीं पता होता था। Doctors did not have modern medical tools and procedures. जैसे कि आजकल मेडिकल टूल्स मिलते हैं, जो प्रोसीजर होता है, जो भी इसेंशियल्स होते हैं surgery के लिए, वो उस समय बिल्कुल भी नहीं थे और ना ही लोगों के पास उस समय नॉलेज था। In those days heart patient were treated with sedatives, means जो सब्सटेंस होते हैं जिनसे समवन स्लीपी फील कर सकता है, जैसे या फिर हमने जैसे कि कहा अभी पेन किलर वगैरह लेना, तो उस समय क्या किया जाता था, उसी समय के जैसे कि सब्सटेंस वगैरह यूज़ किए जाते थे या फिर पेशेंट को दिए जाते थे। And they usually did not survive. लेकिन हार्ट पेशेंट को ऐसे सब्सटेंस देने के बाद क्या होता था कि वो सर्वाइव नहीं कर पाते थे, क्योंकि ऑपरेशन करना जो टेक्निक्स होते थे या फिर टूल्स होते थे, जो प्रोसीजर होता था वो ही उनको नहीं पता था इसके लिए। Then in 1893, Daniel Hale Williams, a young African American surgeon, attempted a new medical technique in order to save a patient's life. लेकिन 1893 में डैनियल हैले विलियम्स ये एक यंग अफ्रीकन अमेरिकन सर्जन थे, उन्होंने सबसे पहले ऐसी एक surgery की थी और उस पेशेंट की जान भी बचाई थी। कैसे वो देखेंगे। A patient James Cornish was suffering from a very serious knife wound. तो जो एक पेशेंट था जिसका नाम था जेम्स कॉर्निश, उसे एक ज़ख्म हुआ था जो कि नाइफ के कारण हुआ था और काफ़ी सीरियस जख्म हुआ था। The knife had cut an artery less than an inch from his heart and puncture the pericardium. Pericardium क्या होता है, जो कि हमारे हार्ट के अराउंड जो सैक होता है प्रोटेक्ट करने के लिए हार्ट के लिए, तो वहाँ पे क्या हुआ था, कट लगा था, तो आर्टरी भी कट हो चुकी थी और जो सैक, जो बैक की जैसे प्रोटेक्ट करने वाला जो सैक था हार्ट को प्रोटेक्ट करने वाला पेरिकार्डियम, तो वो पंक्चर हुआ था। मीन्स क्या कि वो फूला हुआ रहता है लेकिन वो पंक्चर हुआ था क्योंकि वहाँ पे नाइफ लगा था। Doctor Williams with six staff doctors perform a complicated and daring operation. तो डॉक्टर विलियम्स ने उस समय छः स्टाफ डॉक्टर्स लेकर एक कॉम्प्लिकेटेड surgery उन्होंने की थी। Doctor Williams became the first surgeon to save his patient by successfully repairing the human heart. तो सबसे पहले सर्जन माने जाते हैं डॉक्टर विलियम्स जिन्होंने ह्यूमन हार्ट के ऊपर surgery की थी और उस पेशेंट को जिंदा भी रखा था, सक्सेसफुली ऑपरेशन हुआ था, क्योंकि उससे पहले ऑपरेशन तो होते थे लेकिन पेशेंट्स जिंदा नहीं रहते थे। Now, many more advanced techniques are used to in this speciality, speciality to deal with heart complications. लेकिन आजकल कई सारे एडवांस टेक्निक्स आ चुके हैं जिनके कारण हार्ट कॉम्प्लिकेशंस जो surgery होती है उनको भी आसानी से किया जाता है। Open heart surgery which can help to repair heart defects, heart valves और इवन रिप्लेस देम। हार्ट को रिप्लेस करना हो, उसे कोई डिफेक्ट होता है उसे रिपेयर करना हो या फिर कोई भी उससे रिलेटेड जो भी surgery होती है उसे आसानी से किया जाता है। With proper measures, patients can recover from cardiac surgery faster than they did before. तो आजकल आसानी से ऑपरेशंस हो भी जाते हैं और पेशेंट जो है रिकवर भी हो जाते हैं। Neurosurgery is another recent specialty to have received recognition since the early 1900s. तो उस समय से न्यूरोसर्जरी को क्या किया जाता था, यूज़ किया जाता था। It is concern with the treatment of disorders of the nerve system. और न्यूरोसर्जरी का मीनिंग क्या होता है कि जो नर्व सिस्टम होती है उसके ऊपर या फिर ब्रेन, स्पाइन होते हैं, नर्व्स होते हैं, उनके ऊपर क्या किया जाता है, surgery किया जाता है, उसे न्यूरोसर्जरी कहा जाता है। तो न्यूरोसर्जरी।
क्या करते हैं, ब्रेन, स्पाइन, नर्व से रिलेटेड जो भी ऑपरेशन है वो करते हैं। They can treat patients of all ages from the newborn to the elderly who have suffered a stroke. अगर न्यूबॉर्न बेबी है उनके ब्रेन में या फिर नर्व सिस्टम में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो उसे, या फिर जो एल्डर लोग होते हैं उनमें भी अगर कोई प्रॉब्लम हो तो उसके ऊपर surgery की जाती है। Harvey Cushing is considered to be the father of modern neurological surgery. In the early part of the 20th century, he developed basic techniques and instruments for operating on the brain as a distinct surgical speciality. तो उन्होंने क्या किया था कि जो ऑपरेशंस होने के टाइम कुछ टूल्स लगते हैं, टेक्निक्स लगते हैं, उनको डेवलप किया था, जिसके कारण Cushing dramatically reduce the mortality rate of neurosurgery from 90% to less than 10%। तो उनके कारण सडनली ऐसा चेंज आ गया था उस समय कि जो डेथ का रेट था वो काफ़ी हद तक कम हुआ था। By the time of his retirement in 1937, he had successfully removed more than 2000 tumors. तो उन्होंने उनके रिटायर होने तक 2000 ट्यूमर्स को निकाला था। The main reason that mortality rates had been so high before was blood loss. तो उनके पहले जो मॉर्टेलिटी रेट था, जो डेथ का रेट था, वो ज़्यादा क्यों था, हाई क्यों था? क्योंकि जो surgery की जाती उस समय ब्लड लॉस ज़्यादा होता था, इसके लिए पेशेंट की जान जाती थी। Among Cushing's significant achievements are the methods he developed to stem this blood loss by inventing a clip called silver clip और कशिंग क्लिप। तो उन्होंने एक ऐसी क्लिप फाइंड आउट की थी जिसके कारण जब surgery होती थी तो उसे लगाया जाता था, जिसके कारण ब्लड लॉस नहीं होता था या फिर कम होता था और कंट्रोल होता था उस ब्लड लॉस के ऊपर। इसीलिए उस क्लिप को नाम क्या दिया है, सिल्वर क्लिप और कशिंग क्लिप, उनका ही नाम दिया है। Thus, neurosurgery is one of the most cutting edges in the world of surgery and medicine. Cutting edges means क्या, लेटेस्ट डेवलपमेंट माना जाता है न्यूरोसर्जरी का उस समय का, क्योंकि ब्लड लॉस से ज़्यादा पेशेंट जाते थे, लेकिन उन्होंने जो क्लिप फाइंड आउट की थी उसके कारण या फिर जो मेडिसिन थे उनके कारण surgery जो है सक्सेसफुल होने लगी थी। What is robotic surgery? Robotic surgery का मीनिंग क्या होता है? Robotic surgery is a type of minimally invasive surgery. कि मिनिमल इन्वेजिव करना है मीन्स जो भी जहाँ पे कट लगाते हैं ऑपरेशंस के टाइम, तो वो कट काफ़ी छोटा होगा कि जिसके कारण पेशेंट को भी प्रॉब्लम नहीं होगा या फिर ज़्यादा कट वहाँ पे नहीं लगेगा। मिनिमली इन्वेजिव किया जाता था। Means that instead of operating on patients through large incision use it made of miniaturized surgical instrument. कि छोटे से छोटे सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करके छोटा ही पार्ट कट किया जाता है और उसमें ऑपरेशन किया जाता था। That fit through a series of quarter inch incision. When performing surgery with the Da Vinci, the world's most advanced surgical robot, these minimal miniaturized instruments are mounted on three separate robotic arms. तो रोबोट होता है एक तरीके का, उसके फोर आर्म्स होते हैं, जो थ्री आर्म्स होते हैं तो उनमें जो टूल्स वगैरह लगते हैं वो दिए जाते हैं, allowing the surgeon maximum range of motion and precision. कि जो डॉक्टर वहाँ पे होंगे, सर्जन होंगे, तो वो उसे क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं उन आर्म्स को।
The Da Vinci's fourth arm contains a magnified high def, uh, definition 3D camera that guides the surgeon during the procedure. जो वहाँ पे surgery होती है तो थ्री डी कैमरा वहाँ पे होता है। जैसे कि देखिए हम मोबाइल के ऊपर गेम खेलते हैं तो हम लोग मूवमेंट करते हैं लेकिन वो गेम में दिखाई देता है, या फिर वहाँ पे जैसे कि आपने किसी को चलाया तो कोई बटन आप क्या करते हो अप डाउन करते हैं तो वो आपको गेम में दिखाई देता है, कुछ उसी तरीके से होता है वहाँ पे। The surgeon control this instruments and the camera from a console located in the operating room. तो जहाँ पे डॉक्टर बैठे हैं वहाँ पे उनका क्या होता है, पूरा सिस्टम होता है ये जो वो खुद कंट्रोल कर सकते हैं, कैमरा होता है। Placing his fingers into the master control, he is able to operate all four arms of the Da Vinci. तो वो क्या होता है, एक तरीके का डिस्प्ले होता है जिनमें इनपुट होता है या फिर उनका जो कंट्रोल होता है वो पूरी तरीके से मैकेनिज्म या सिस्टम वहाँ पे होती है कि डॉक्टर क्या करेंगे कि उनके डिस्प्ले के ऊपर जो भी मूवमेंट्स करेंगे वो वहाँ पे ऑपरेशन पेशेंट का किया जाएगा उस तरीके से। और वहाँ पे थ्री डी कैमरा होने के कारण जो है डॉक्टर को जो भी वहाँ पे स्पॉट होगा या फिर जो जहाँ पे उन, उनको surgery करनी है वो काफ़ी अच्छे से और क्लियरली उन्हें दिखाई देता है थ्री डी व्यू में। While looking through a, stereo, a stereoscopic high definition monitor, the robot literally places the surgeon inside the patient. तो कुछ इस तरीके से लगता है कि सर्जन उस पेशेंट के बॉडी के अंदर ही चले गए हैं, इतने अच्छे से उनको वो पार्ट विजिबल होता है। This gives him a better more detail three D view of the operating site. तो उन्हें काफ़ी अच्छे से वो ऑपरेशन करने के लिए थ्री डी व्यू मिल जाता है। Than the surgeon's eye can provide. तो सर्जन जो है अपने आंखों से डायरेक्टली अगर देखेंगे वहाँ पे surgery करते समय तो जितना उन्हें दिखेगा उससे भी बेटर उन्हें उस कैमरा के थ्रू दिखाई देता है। Every movement he makes with the master controls is replicated accurately by the robot. तो जिस तरीके से वो मूवमेंट करेंगे एग्जैक्टली वो रोबोट वहाँ पे मूवमेंट करता है या फिर उसके आर्म्स वहाँ पे मूव करते हैं। When necessary the surgeon can even change the scale of the robot's movement. तो वो अपने तरीके से क्या कर सकते हैं, मूवमेंट को चेंज भी कर सकते हैं। If he select a three to one scale, the tip of the robot's arms will move just one inch for every three inches. Means एक इंच अगर ये क्या करते हैं मूव करते हैं तो रोबोट कितना करेगा, थ्री मीन्स जैसे कि रेशो होता है कोई पर्टिकुलर वन एस टू थ्री वगैरह, ऐसे उन्होंने क्या क्या करते हैं ये लोग सिलेक्ट करते हैं रेशो, और उसी तरीके से फिर सर्जन के हैंड मूव होंगे, उसी तरीके से रोबोट के हैंड भी वहाँ पे मूव होते हैं। Utilizing this advanced technology, our surgeons are able to perform a growing number of complex surgical procedure. तो इसी कारण जो है ऐसे एडवांस टेक्नोलॉजी जो है उसे यूज़ कर कर हमारे सर्जन्स जो है कॉम्प्लेक्स सर्जिकल जो प्रोसेस होते हैं उसे क्या कर सकते हैं, प्रॉपरली हैंडल कर सकते हैं। Since this procedure can now be performed through very small incision, our patients experience a number of benefits compared to the open surgery of the past. तो पास्ट में जिस तरीके से डायरेक्टली कट लगा के जो ऑपरेशंस होते हैं उनसे कई बेटर ये क्या होता है रोबोट जो यूज़ करके जो करते हैं, रोबोटिक आर्म्स यूज़ करके ऑपरेशंस होते हैं, तो ये काफ़ी बेनिफिशियल होते हैं पेशेंट के लिए भी। तो देखिए स्टूडेंट, इस तरीके से आपको surgery के बारे में या फिर जो रेवोल्यूशनरी स्टेप्स हुए हैं surgery के लिए वो आपको यहाँ पर दिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।